Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस मैं एक और रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, वो नेक्स्ट 7 डेज कैसे रहेंगे आपकी लाइफ में ये पता करूँगी, ठीक है। इन आने वाले 7 दिनों में आपका, अ, आपकी लाइफ कैसी रहेगी, आपकी लव लाइफ, आपका करियर, आपका वर्क, आपकी हेल्थ कैसी रहेगी आने वाले 7 दिनों में, और डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहेंगे इन आने वाले 7 दिनों के लिए, ठीक है। तो बिना देर करे रीडिंग को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे। So please keep an open mind. और टाइमलेस है ये रीडिंग, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देखिए, आपको हेल्प कर सकती है। And Instagram ID description box में गिवन है, अगर आप चाहें तो वहाँ पर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। Let's see आने वाले 7 दिन कैसे रहेंगे आपकी लाइफ में। Page of Wands, Nine of Pentacles, the World, okay, we have Ten of Wands and we have Page of Pentacles. Okay, Two of Pentacles, the Temperance, <clears throat> Justice, King of Swords, Seven of Swords. Okay, तो मैंने कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक से। ओके, सारे कार्ड्स दिख रहे हैं आपको जी। यहाँ पर अगर मैं आपके वर्क की सबसे पहले बात करूँ तो यहाँ पर जो मुझे दिख रहा है, अ, थोड़ा सा बर्डन बढ़ गया है, काम का प्र-, जो प्रेशर है ना वो बढ़ जाएगा इस आने वाले 7 दिनों में। पहली बात तो ये मैं आपको बता दूँ, हो सकता है कि आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने पड़ जाएं, हो सकता है आपको अपनी नींद के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ जाए, क्योंकि आने वाले 7 दिनों में काफ़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, स्पेशली इन योर करियर, आपकी जो स्टडी है उसमें, ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है।
इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूँ, आप जिस जो भी आपने फील्ड चूज करी है खुद के लिए, इसमें यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके साथ रहेंगी, ठीक है। और आप अगर इसमें अच्छा काम करना चाहें तो आपको काफ़ी अबंडेंस, काफ़ी फ्रीडम भी मिल जाएगी। अब ये लोगों के लिए कई तरह के काम हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, तो मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग कुछ ऐसा काम करने के बारे में सोच रहे हो जहाँ से आपको फेम मिले, ठीक है, आपकी रेपुटेशन बढ़े, इस तरह का काम आप करना चाहोगे। यानी कि आप सरकारी नौकरी के लिए भी प्रिपेयर कर रहे होगे खुद को, खुद के लिए, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि क्योंकि यहाँ पे तो वर्ल्ड कार्ड है, तो डेफिनेटली आप में से कुछ लोगों के सपने हैं कि आप बाहर जाएँ, बाहर जाकर आप सेटल हो जाएँ, ठीक है। तो ये दोनों ही काम, सरकारी नौकरी और बाहर वीज़ा वगैरह का जो भी काम आप शुरू कर रहे हो, देखो ये काम कर सकते हो, इसमें आपको सक्सेस भी मिल सकता है, लेकिन सक्सेस आपको मिलेगा तब जब आप हार्डवर्क करेंगे, क्योंकि आपके ऊपर अब जो काम है, जो, जो वर्क प्रेशर है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा, ठीक है। ऐसे में अगर खुद को संभाल लिया और अच्छे से टाइम के साथ खुद को मैनेज कर लिया तो सक्सेस मिलेगी आपको। अदरवाइज फिर आपको डिले फेस करना पड़ सकता है, या फिर ये हो सकता है कि फर्स्ट टाइम रिजेक्शन आपको मिल जाए। इसीलिए बहुत अलर्ट रहकर, बहुत ज़्यादा ना एक बैलेंस बनाकर अपनी लाइफ में आपको आगे बढ़ना होगा। आप काफ़ी स्मार्ट दिख रहे हो, काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक हो, जो भी आपने नई चीज़ स्टार्ट करी है खुद के लिए करियर में, काफ़ी ज़्यादा आप कॉन्फिडेंट भी मुझे दिख रहे हो और आप कर सकते हो, आप में कोई कमी नहीं दिख रही है मुझे। आप कर सकते हो, ये फ्रीडम, ये मनी आप अट्रैक्ट कर सकते हो अपनी लाइफ में, और इसी के साथ यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। और देखो, जो भी चीज़ आप करोगे ना, उसमें आप दूसरों का भला भी करना चाहोगे, कुछ ना कुछ सोशल वर्क भी अगर आपने इस चीज़ें अचीव कर ली तो आप समाज का भी कुछ ना कुछ कल्याण करोगे। सोशल वर्क, ठीक है, लोगों की हेल्प करना, ठीक है, फंड्स कर, इकट्ठे करा के उनको कुछ ना कुछ मदद करना, चैरिटी करना, कुछ इस तरह का काम भी आपके दिमाग में है कि अगर आप सक्सेस आपको मिलती है तो आप कुछ ना कुछ ऐसे लोगों की मदद करोगे जिनको मदद की सच में ज़रूरत है, ठीक है। आपके कुछ इस तरह के प्लान मुझे दिख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें पूरी हो सकती है, लेकिन आप जो मांग रहे हो ना वो आपको मिल भी जाएगा। लेकिन इतना बता रही हूँ मैं कि आने वाले सात दिनों में आपके जो एफर्ट्स हैं आपको बढ़ाने पड़ जाएंगे, क्योंकि वर्क प्रेशर आपका बढ़ रहा है। हो सकता है स्टडी में एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने पड़ जाएं। अगर जॉब कर रहे हो तो भी आपको स्टडी करनी है, एग्जाम क्लियर कर कर आपको जॉब लेनी है, तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है, ठीक है। तो हार्ड वर्क अब आपके लिए मस्ट हो गया है, कर लिया तो अचीव कर लोगे, अदरवाइज फिर डिले हो सकता है और रिजेक्ट भी हो सकते हो। तो ये चांस हाथ से जाने मत देना, जाने दोगे भी नहीं, क्योंकि जब जब यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स हैं तो डेफिनेटली एक अच्छी एनर्जी भी आपको मिलेगी, अच्छा कंसंट्रेशन भी बनेगा और आप उस चीज़ में आपका मन भी लगेगा, ठीक है। एक तो आपकी मेहनत भी है और दूसरा यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स भी हैं, तो दोनों ही चीज़ आपके पास है, तो आप डेफिनेटली अचीव कर लोगे, ठीक है। इसके लिए बेस्ट ऑफ लक।
अगर मैं लव लाइफ के बारे में आपको बताऊँ तो आपके जो भी पर्सन हैं, चाहे आप इनसे मिले हो या नहीं मिले हो, क्योंकि यहाँ पे जस्टिस और टेम्परेंस का कार्ड है तो ये दोनों ही कार्ड मुझे बता रहे हैं, ये दोनों ही स्पिरिचुअल कार्ड हैं, ठीक है। डिवाइन यहाँ पर प्रेजेंट है इन कार्ड्स के थ्रू। डेफिनेटली गाइस आपको जस्टिस मिलेगा, आपकी लाइफ में हीलिंग शुरू हो गई है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि आपके जो भी पार्टनर हैं, जो आपसे या तो मिल गए हैं या नहीं भी मिले हैं, वैसे ज़्यादातर लोगों के लिए जो आंसर्स आ रहे हैं ना वो ये है कि ये पर्सन आपको छोड़ के भागे हुए हैं, आपसे दूर हो गए हैं। रीज़न बहुत बहुत सारे हो सकते हैं, हो सकता है इसके खुद के पर्सनल इश्यूज हो, हो सकता है फैमिली प्रेशर हो सकता है थर्ड पार्टी, कुछ भी हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल इस पर्सन ने आपके बारे में सोचना शुरू कर दिया है। कॉन्टिन्यूसली ये पर्सन आपके बारे में सोचते हैं और ये यहाँ पे प्रेजेंट भी हैं आपके पर्सन। ये जो भागे थे ना, ये उन्हीं की बात हो रही है यहाँ पर, और ये अब आपके बारे में काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं। डे एंड नाइट ये पर्सन आपको सोचते हैं, आपको याद करते हैं और कहीं ना कहीं ये चीज़ डिवाइन ही करा रही है। वर्ल्ड के नीचे ही जस्टिस का कार्ड था, means universe, angel, divine support कर रही है आपको, ठीक है, इस कनेक्शन में इम्प्रूवमेंट लेकर आने के लिए। तो आपकी लव लाइफ में भी ना अब इम्प्रूवमेंट्स आने शुरू हो जाएंगे। हीलिंग हो रही है, थोड़ा सा जब टेम्परेंस का कार्ड आता है तो थोड़ा सा वेट भी करना पड़ता है, क्योंकि हीलिंग चल ही रही है, अभी भी अभी भी हीलिंग पूरी नहीं हुई है, ठीक है। हो सकता है आपकी हीलिंग पूरी हो गई हो, पर मुझे लग नहीं रहा कि आपकी हीलिंग भी पूरी हो गई है, क्योंकि अभी आपने जो आपके अचीवमेंट्स है वो अचीव नहीं कराया आपने, ठीक है। तो अभी भी थोड़ा सा आपको भी टाइम चाहिए और इस पर्सन को तो चाहिए ही, ठीक है, क्योंकि अभी सोचना शुरू कर दिया है, हीलिंग भी हो रही है। फिलहाल जस्टिस और द वर्ल्ड का आने का मतलब है कि कुछ मिरेकल भी अट्रैक्ट कर सकते हो आप, तो कुछ मिरेकल भी आपके रिश्ते को और अच्छा करेगा, ठीक है। लेकिन यस, आप दोनों को साइन नंबर्स दिख रहे हैं। जब साइन नंबर्स दिखते हैं ना तो थोड़ा सा आप ये समझ के चलिए कि अभी चैलेंज बाकी हैं कुछ, ठीक है। और यहाँ पर डिवाइन आपको मोटिवेट कर रही है कि हार नहीं मानना है, आगे बढ़ना है, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो ये है आपकी कुछ लव लाइफ के बारे में और आपके वर्क के बारे में। अब आपकी हेल्थ के बारे में देख लेते हैं। हेल्थ कैसी रहेगी आपकी आने वाले 7 दिनों में। Okay, recognition and reward number 3, we have transformation. Yes, तो देखो गाइस, ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है अगर हेल्थ इश्यूज हैं तो वो चेंज हो जाएंगे, मतलब आप ठीक हो जाओगे और रिकॉग्निशन भी मिलेगा आपको। यस, इंट्यूशन, अपने इंट्यूशन को फॉलो कीजिए। आने वाले 7 दिनों में मुझे लगता है हेल्थ में इम्प्रूवमेंट आएगी, हेल्थ अच्छी हो जाएगी और ज़्यादा, और आपको डेफिनेटली काफ़ी हेल्दी फील होगा, अच्छा फील होगा और आपका जो भी कंसंट्रेशन है ना वो अच्छे से बना रहेगा आपके वर्क में, ठीक है। और आपके इंट्यूशन भी आपको बताएंगे कि yes I can do it, I can do it, इस तरीके से आपकी इनर वॉइस भी बोलेगी, ठीक है। तो हेल्थ इशू नहीं है तो इसका मतलब है कि वर्क में कंसंट्रेशन बहुत अच्छे से लगेगा आपका, ओके। और देख लेते हैं आपकी सोल जर्नी क्या बोल रही है आने वाले 7 दिनों के लिए। फॉरगिवनेस, कुछ लोगों को माफ करना है, या फॉरगिवनेस का मतलब कभी-कभी ये भी होता है कि आपके पाथ में कुछ ऐसे लोग आएंगे जो काफी रूड होंगे, ठीक है, इमेच्योर होंगे। तो ऐसे लोगों को, क्योंकि अब आप इनफ मेच्योर हैं तो डेफिनेटली आपको ना उनको, या तो आपको उन्हें अवॉइड करना है या फिर उनकी बातों को माफ करके आगे निकलना है आपको, ठीक है। ऐसे आपको करना पड़ेगा, कुछ भी ना ब्लॉकेजेस क्रिएट नहीं करने हैं। डेथ का मतलब है डेफिनेटली अब आप लाइफ के एक नए फेज में एंटर करोगे, क्योंकि डेथ से एक न्यू बिगिनिंग शुरू हो जाती है, तो एक, एक, एक नए, अ, तरीके से अब आप अपनी लाइफ को जीना भी शुरू कर दोगे। लोनलीनेस, हो सकता है कि थोड़ा अकेलापन आपको फील हो इस आने वाले 7 दिनों में, लेकिन आप ये जान के रखिए कि जब हम अपनी लाइफ में कोई बड़े काम कर रहे होते हैं तो हम अकेले ही होते हैं और वो अवेकनिंग का भी टाइम होता है, ठीक है। तो don't worry अगर अकेले हो, ये जान के यहाँ पर खुश रहना कि एटलीस्ट यूनिवर्स आपके साथ है, ठीक है। अगर ऐसे जानोगे, इस तरीके से अपने, अ, सोचोगे तो सब कुछ अच्छा होगा। यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है आने वाले 7 दिनों के लिए। Let's see. Man holding a coin. Definitely guys आपको अपने वर्क पर बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। डिवाइन आपसे खुद कह रहे हैं ये बात। वाओ, विक्ट्री ही मिलनी है आपको एट द एंड। जो भी वर्क में आप एफर्ट्स लगाओगे उसमें आपको विक्ट्री ही मिलेगी। डोर टू स्पिरिट, ये दरवाजा आपके लिए खुला हुआ है, आप मैनिफेस्ट कीजिए, प्रेयर कीजिए, डिवाइन आपको डेफिनेटली आंसर देंगी, ठीक है, साइन देंगी, बताएंगे आपको। और डेफिनेटली देखो मैन होल्डिंग अ हार्ट का कार्ड भी है बॉटम ऑफ द डेक से। ये पर्सन आएंगे आपके पास जो आपसे प्यार करते हैं। फिलहाल अभी आप अपने वर्क पर फोकस कीजिए। डिवाइन ये भी कह रही है शायद आपके जो काउंटर पार्ट हैं, डिवाइन काउंटर पार्ट, वो भी अपने वर्क में ही बिजी हैं अभी, लेकिन आपको विक्ट्री मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। तो इसीलिए फुल ऑफ पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़िए लाइफ में और टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है।
Holy amethyst, move beyond current challenges. अभी आप थोड़ा सा करंट चैलेंजेस आपकी लाइफ में आए हुए हैं, वर्क प्रेशर बढ़ रहा है और बहुत सारी चीज़ें अभी लाइफ में आप देखोगे, तो इसीलिए ना फोकस आप उसी चीज़ पर करो, अपनी मतलब डिजायर पे। Focus on what you desire. In challenges को फोकस ना करते हुए डिजायर पर फोकस करो और मन लगा के काम करो, ठीक है। Take charge, lead by example, walk your talk. आपको अपने आप को चार्ज करने की जरूरत है, एग्जाम्पल बनना है आपको, ठीक है, या lead by example, walk your talk. And we have कॉननस, definitely आपको कह रहे हैं एक्सप्रेस योर डिवाइन पैशन, अपने डिवाइन पैशन को एक्सप्रेस करो। Sensual and sexual power are increase. आप डेफिनेटली काफ़ी पावरफुल फील करोगे क्योंकि यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं और साथ ही साथ आप में कॉन्फिडेंस भी बढ़ाना चाहिए आपको, ठीक है, और बढ़ेगा भी क्योंकि जब ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा फील करोगे और अपने काम को भी अच्छे से करोगे। तो आने वाले 7 दिन बहुत अच्छे हैं, लेकिन हाँ हार्डवर्क की ज़रूरत है आपको, तो ये चीज़ें आप करो और आपके डेफिनेटली सपने पूरे होंगे और आपकी लव लाइफ में भी इंप्रूवमेंट्स आने लगेगा, ठीक है। So guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।